शेहरे कराची को ना सिफ रोश्णियों का शेहर कहा जाता है बलकिसे मेनी पाकिस्तान काईद का शेहर ब्राइड ओफ सिटीज और पैरेस ओफेशिया भी कहा जाता है जिहां आपने बिल्कुत सही सुना पैरेस ओफेशिया भी कहा जाता है और इसे इसकी ये टम फर्स चैम कि इस पर भी हम आज बात करेंगे असलाम वालेकुम, मैं हूँ जुनेत अली और आप देख रहे हैं स्ट्रोड प्लैनेट चलते हैं टॉपिक की तरफ कराची जो कभी कॉलाची नामी एक छोटे से फिशिंग विलेज की हैसियत रखता था अठारवी सदी में दर्म्यानी दर्जे के शेहर की हैसियत अख्तियार कर चुका था परतानवी कॉलोन ये लिस्ट ने कराची को मज़ीद वुस्वत और तरक्की से हमकिनार किया और शेहरे कराची को कारूबार और तिजारत का दर्जा हासिल हुआ अगर हम दुनिया के बड़े शेहरों के लिए सुठा कर देखें तो इसमें कराची का नंबर सात्वा है यानि के दुनिया का सात्वे नंबर पर कराची शेहर है सबसे बड़ा और पूरे पाकिस्तान में इसका नंबर अवल है यानि के पहले नंबर बर है पाकिस्तान के शेहरों में इसलिए कराची के मुतलिक ये भी मशूर है कि ये ऐसा शेहर है जिसमें कई छोटे छोटे शेहर आबाद है और दुनिया के महफूस तरीन शेहरों में कराची का शेहर 57 यानि 57 वा है अगर हम सेहरों तफ्री के लिए कराची का रूफ करना चाहें तो ये शेह कराची आपको खुश कर देगा यहां बहुत से ऐसे तफ्रीही वा सयाहती मुकामात हैं जिनके नाम अगर यहां गिनवाए जाएं तो फहरेस्ट काफी तविल बन जाएगी तो लहाज उनमें से चंद एक मुकामात के नाम में यहां पर आपको बताना चाहूँगा जिसे यकिनन आप भी देखना चाहेंगे या आप में से फोसल लोग इसे देख चुके होंगे जिनमें किलिफटन, हॉक्सवे, सीवियो, मजारे कायद, पोर्ट ग्रेंड, पी ए एफ म्यूजियम, मैरी टाइम म्यूजियम, कराची चिडियकर, कराची सफारी पार्क, चरना आइलेंड, मोहत्टा पैलस, चोखंडी मजार, टैविल्स पॉइंट, फेरियर हॉल वगेरा शामिल है, जो वाकरी देखने से कालूग रखते हैं, अगर आप भी जाएं, तो लाज़मी मुझे कमेंट करके बताएगा, कि आप इनमें से कौन-कौन सी जगा देख चुके हैं, कराची को पाकस्तान का मौशी हग इसलिए भी कहा जाता है, क्योंकि यहां बहुत सी छोटी बड़ी सेनतें, कारखानें और कारोबारी मराकिस काइम हैं, जो वतने अजीज पाकस्तान को माकूल यानि के अच्छा खासा रेविन्यू भी फराहम करता है, और कराची पाकस्तान की मईश्यत में रीड की हेड़े की हैस्यत रखता है, और कराची को पाकस्तान का अमीर तर 12 सालों में कराची में मुआशी तरक्की और सियासी हिस्ते काम आने के बाद बरतानवी हुकाम और उस वक्त के मेर कराची सेड हर चंदारी ने कराची की खुबसूरती के लिए ब्यूटिफिकेशन प्रोजेक्ट शुरू किया था जिस पर अमल दरामत देखकर कराची की पार् आसोफेशिया से तजबी दी जाने लगी थी अगचा कहने को तो बहुत कुछ है पर इस वीडियो में इतना ही उमीद है आपको ये मालूमाती वीडियो पसंद आई होगी अपनी राय देने के लिए कमेंट करें अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राब कर करते हैं ताथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करते हैं ताकि आपको इस तरह की मजीद इंट्रस्टिंग और इंफरमेटिव वीडियो मिलती रहें मिलते हैं अगली वीडियो में मजीद दिल्चस्प मालूमात के साथ तब तक के लिए अल्ला हाफिस